Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with teaching of social science, यानी कि जो ये हमारा सब्जेक्ट है इसके अंदर हम पढ़ रहे हैं सोशल साइंस टीचिंग के बारे में कि how to teach social science subject. तो इसके अंदर हम देख रहे हैं कि सोशल साइंस का, सामाजिक विज्ञान का जो सब्जेक्ट है वो हम किस तरीके से टीच करते हैं, किस तरीके से बच्चों को पढ़ाते हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ के बारे में पढ़ा था और आज हम पढ़ने वाले हैं सामाजिक विज्ञान शिक्षण की कुछ प्रमुख विधियाँ, यानी कि some major methods of social science teaching, यानी कि ऐसे कुछ मेजर मेथड्स हैं, यानी कि विधियां हैं जिनके द्वारा, जिनके जिनके यूज़ से हम सोशल साइंस पढ़ाते हैं बच्चों को। तो सबसे पहले हम देखेंगे शिक्षण विधियों का अर्थ क्या होता है, यानी कि मीनिंग ऑफ टीचिंग मेथड्स। तो मीनिंग ऑफ टीचिंग मेथड्स का मतलब क्या है? शिक्षण विधि से तात्पर्य उस तकनीकी या रीति से है जिसका प्रयोग करके एक शिक्षक या अनुदेशक अपने शिक्षण कार्य को, यानी कि जो भी उसका शिक्षण कार्य होता है उसको अधिक प्रभावशाली बनाने का प्रयत्न करता है, मतलब और ज़्यादा उसको प्रभावशाली बनाता है, प्रभावशाली बनाने के लिए प्रयत्न करता है ताकि बच्चा और अच्छे से कोई भी चीज़ सीख सके। उसके बाद है इसके अंदर शिक्षण विधि का प्रयोग करके शिक्षक जो है वो छात्रों के सम्मुख ऐसा वातावरण प्रस्तुत करता है कि छात्र अधिगम में रुचि लेना प्रारंभ कर देता है। छात्र यानी कि जो स्टूडेंट है वो अधिगम में यानी कि कुछ भी सीखने में, कुछ भी लर्न करने में रुचि लेना और ज़्यादा प्रारंभ कर देता है। आगे है इसके अंदर छात्र अधिगम में रुचि लेना प्रारंभ कर देता है और शिक्षण अपने वांछित उद्देश्यों की प्राप्ति कर लेता है, मतलब जो शिक्षण है, टीचिंग जो है वो अपने उद्देश्यों की प्राप्ति कर लेता है। आगे हम देखेंगे शिक्षण विधियों की परिभाषा, यानी कि जो भी शिक्षण विधियां हम पढ़ेंगे उनसे रिलेटेड क्या परिभाषा है, बेसिकली शिक्षण विधियां होती क्या है, डेफिनेशन ऑफ टीचिंग मेथड्स। तो इसमें वेस्ले के अनुसार हम देखेंगे, वेस्ले की परिभाषा। वेस्ले के अनुसार शिक्षण विधि शिक्षक द्वारा संचालित वह क्रिया है जिससे छात्रों को ज्ञान की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट हम देखेंगे शिक्षा शब्दकोश के अनुसार, यानी कि जो शिक्षा शब्दकोश है उसके अनुसार क्या परिभाषा दी गई है। शिक्षा शब्दकोश के अनुसार विधि ज्ञान को उनके मध्य व्यवस्थित ढंग से प्रसार के उद्देश्य से सहयोगियों के समूह के साथ एक शिक्षण संस्था द्वारा स्थापित संबंध है। और बिनिंग के अनुसार शिक्षण विधि यानी कि टीचिंग मेथड्स एक शिक्षा प्रक्रिया का गतिशील कार्य है। आगे हम देखेंगे इसी के अंदर सबसे पहली विधि हमारी कहानी कथन विधि यानी कि Storytelling method. तो Storytelling method क्या है? शिक्षण की सबसे प्राचीन विधियों में कहानी कथन विधि एक महत्वपूर्ण विधि है। इस विधि का प्रयोग छोटी कक्षाएं, मतलब जो स्टोरी टेलिंग होती है, स्टोरी टेलिंग कब होती है? जब आप छोटी कक्षाओं में स्टोरी सुनाते हैं उनको, क्योंकि बड़ी क्लासेस में तो आप स्टोरीज नहीं सुना सकते, वहाँ उनके जो कंटेंट होते हैं वो अलग होते हैं, लेकिन छोटी क्लासेस में स्टोरी के माध्यम से ही कोई भी मॉरल पढ़ाया जाता है, उनको कोई भी चीज़ पढ़ाई जाती है। तो इस विधि का प्रयोग छोटी कक्षाओं के छात्रों के लिए उपयोग एवं लाभप्रद होता है, मतलब उनके लिए लाभदायक होता है। कहानियों के माध्यम से छोटी कक्षाओं के छात्रों को तथ्यों की जानकारी आसानी से प्रदान की जाती है। छोटी कक्षाओं के छात्र कहानियों में अपनी रुचि दिखाते हैं, क्योंकि छोटे-छोटे बालकों को कहानियाँ सुनने एवं कहने में आनंद आता है, मतलब वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं स्टोरीज़ को। सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान में मुख्य रूप से भूगोल एवं इतिहास के शिक्षण में इस विधि का परंपरागत रूप से प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कहानी कथन विधि के गुण यानी कि मेरिट्स ऑफ स्टोरी टेलिंग। तो फर्स्ट है इसके अंदर कहानी कथन विधि के द्वारा छात्रों का मनोवैज्ञानिक विकास होता है, मतलब बच्चों का साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट होता है। सेकंड है हमारा इसके अंदर कहानी कथन विधि में छात्र अत्यधिक रुचि दिखाते हैं, क्योंकि जब उनको स्टोरी सुनाई जाती है तो वो बहुत ही इंटरेस्ट के साथ उसको पढ़ते हैं। थर्ड है कहानी कथन विधि से बालक का सर्वांगीण विकास होता है, यानी कि ऑलराउंड डेवलपमेंट होता है। और फोर्थ है हमारा इसके अंदर कहानी कथन विधि छात्रों में नैतिक एवं चारित्रिक यानी कि कैरेक्टर और मोरालिटी दोनों तरीकों से उनकी क्वालिटीज़ को विकास करते हैं, उनकी क्वालिटीज़ को बढ़ाते हैं। सेकंड हम देखेंगे इसके अंदर समस्या समाधान विधि यानी कि Problemsolvingmethod. तो Problemsolvingmethod के अंदर क्या है, समस्या समाधान विधि एक ऐसी विधि है जो कि छात्रों की मानसिक क्रियाओं पर आधारित है, मतलब बच्चों के मेंटल जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उस पर आधारित है। इस विधि में समस्या का चयन करके छात्र स्वयं के विचारों, मतलब खुद के जो विचार होते हैं, उनके खुद के जो थॉट्स होते हैं एवं तर्क शक्ति, मतलब लॉजिक लगाने की एक जो लॉजिकल उनकी शक्ति पावर होती है, लॉजिक पावर होती है, उसके आधार पर उस जीवन से संबंधित समस्या का समाधान खोजते हैं तथा नवीन ज्ञान प्राप्त करते हैं। इस विधि में छात्रों के सक्षम वास्तविक जीवन से संबंधित परिस्थितियों को भी उत्पन्न किया जाता है। तो ये था हमारा इसके अंदर Problemsolvingmethod. अब इसके हम विशेषताएं देखेंगे कि जो Problemsolvingmethod है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, समा, समस्या समाधान विधि की विशेषताएं। तो फर्स्ट है इसके अंदर समस्या समाधान विधि एक लक्ष्य केंद्रित विधि है, मतलब ये लक्ष्य पर आधारित है, लक्ष्य इसका केंद्र है जिसका प्रमुख लक्ष्य बाधा या समस्या को दूर करना होता है। सेकंड है हमारा इसके अंदर सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान शिक्षण की समस्या समाधान विधि एक आलोचनात्मक विधि है। थर्ड है हमारा इसके अंदर समस्या समाधान विधि की प्रमुख विशेषता यह है कि इसमें समस्या के हल हेतु पर्याप्त मूल्यांकन किया जाता है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर समस्या समाधान विधि के द्वारा छात्रों में सृजनात्मक शक्ति का विकास होता है। आगे हम देखेंगे इसके अंदर स्रोत विधि यानी कि Source method. तो बेसिकली Source method क्या है? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में प्रत्यक्ष अनुभव का अत्यधिक महत्व है और प्रत्यक्ष अनुभव के लिए समस्त ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग अधिकाधिक होता है। प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा प्राप्त ज्ञान स्थायी हो जाता है। जब हम किसी वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं या क्रियाओं द्वारा उसका अनुभव करते हैं तो इस प्रकार का प्राप्त ज्ञान स्थायी एवं अधिक प्रभावशाली हो जाता है, क्योंकि पुस्तकों आदि से प्राप्त ज्ञान यानी कि जो बुक्स का प्राप्त ज्ञान होता है, बुक्स से रिलेटेड जो भी हम चीज़ें पढ़ते हैं उनका प्रभावशाली नहीं होता है, जिनका जितना कि जिनका कि छात्रों को प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त ज्ञान होता है। आगे हम देखेंगे स्रोत विधि के गुण यानी कि मेरिट्स ऑफ Source method. तो Source method के क्या क्या मेरिट्स होते हैं? फर्स्ट है हमारा इसके अंदर स्रोत विधि के द्वारा छात्रों की प्रेरणा शक्ति का विकास होता है, मतलब वो और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। सेकंड है स्रोत विधि उच्च कक्षाओं के लिए अधिक उपयोगी है। थर्ड है हमारा इसके अंदर स्रोत विधि छात्रों को सक्रिय बनाए रखती है, मतलब एक्टिव बनाकर रखती है उन्हें। और फोर्थ है हमारा इसके अंदर स्रोत विधि के द्वारा छात्रों को शोध कार्य हेतु प्रेरित करती है, मतलब जो भी रिसर्चेज वाले कार्य होते हैं उसके लिए उनको प्रेरित करती है। नेक्स्ट हम फोर्थ अपनी विधि देखेंगे प्रयोगशाला विधि यानी कि Laboratory method. तो Laboratory method जैसा कि आप लैब में कोई भी एक्टिविटी करते हैं, कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो वो लैब Laboratory method आपका कहलाता है। आधुनिक समय में मतलब आज के टाइम पे, आधुनिक काल में, आधुनिक समय में सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान का शिक्षण प्राचीन कालीन मतलब पुराने समय पुराने समय में जिस तरीके का था शिक्षण, प्राचीन कालीन सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान का शिक्षण से भिन्न है, मतलब पुराने समय से बहुत ज़्यादा अलग हो चुका है। प्राचीन काल में शिक्षण मुख्य रूप से पाठ्यपुस्तक पर आधारित था, क्योंकि उस समय पर पुस्तकों से ही पढ़ाया जाता था। परंतु आधुनिक समय के मतलब आज के समय में जो शिक्षण है वो शिक्षण में विभिन्न प्रकार की शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए हम देखें मानचित्र का, चित्र का प्रयोग किया जाता है, ग्लोब का, प्रोजेक्ट का, चार्ट्स का, विभिन्न प्रकार की पाठ्य पुस्तकें व पत्रिकाएं आदि, इन सब चीज़ों का प्रयोग पढ़ाने के लिए किया जाता है। आधुनिक युग में कक्षा कक्ष शिक्षण में छात्रों की क्रियाओं एवं उनमें उनके सक्रिय भाग में प्रयोगशाला की स्थापना पर विशेष जोर दिया गया है।
आगे हम देखेंगे इसके अंदर प्रयोगशाला विधि की विशेषताएं। तो फर्स्ट है इसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक, प्रयोगशाला विधि में सभी छात्र सक्रिय रहकर ज्ञान अर्जित करते हैं। मतलब क्योंकि प्रयोग कर रहे हो आप, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं या स्टूडेंट्स जो भी हैं आप कर रहे हैं या स्टूडेंट्स कर रहे हैं, तो वो क्या करते हैं उस समय पर एक्टिव रहेंगे, क्योंकि अगर उनका माइंड इधर उधर रहा तो वो एक्सपेरिमेंट खराब हो जाएगा। सेकंड है प्रयोगशाला विधि के द्वारा छात्रों में स्वाध्याय मतलब स्वयं खुद करके सीखने का विकास होता है और इसका अध्ययन किया जाता है बच्चों के द्वारा। थर्ड है प्रयोगशाला विधि छात्रों में सृजनात्मकता का विकास मतलब क्रिएटिविटी का विकास करती है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर पाठ्य पुस्तक विधि यानी कि Textbookmethod. तो Textbookmethod क्या है? पाठ्य पुस्तक विधि शिक्षण की मतलब टीचिंग की अत्यंत प्राचीन विधि है, क्योंकि पहले भी और आज के समय पर भी पुस्तक द्वारा ही पढ़ाया जाता है। पाठ्य पुस्तक विधि का शिक्षण की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण स्थान है। पाठ्य पुस्तक विधि मुख्य रूप से पाठ्य पुस्तक पर आधारित होती है और पाठ्य पुस्तकें ही वे उपयोगी साधन हैं जिनके द्वारा ज्ञान का संचय किया जाता है। जैसा कि बेसिक सी बात है कि पाठ्य पुस्तक द्वारा आप कोई भी अध्ययन नहीं कर सकते, कोई भी नॉलेज गेन नहीं कर सकते अगर आप विद्यालय के लेवल पर सोच रहे हैं तो। और उसे आगे ले जाया जाता है, मतलब जो ज्ञान है उसका संचय किया जाता है और उसे आगे ले जाया जाता है। पाठ्य पुस्तकें ही वह साधन हैं जिनके द्वारा आवश्यक जानकारी समय अनुसार प्राप्त होती है। आगे हम देखेंगे इसके अंदर हमारा लास्ट पेज है जो, इसमें पाठ्य पुस्तक विधि के गुण यानी कि advantages of text book method. तो क्या क्या एडवांटेज हैं हम देखेंगे इसके अंदर, क्या क्या गुण हैं पाठ्य पुस्तक विधि के। फर्स्ट है पाठ्य पुस्तक छात्रों के स्वाध्याय की आदत का विकास करती है, मतलब खुद से पढ़ने का, क्योंकि बच्चे अपने आप भी उसकी रीडिंग करते रहते हैं तो इसका विकास करती है, मतलब खुद से पढ़ने का, सेल्फ स्टडी का। सेकंड है यह विधि शिक्षण को छात्रों की आवश्यकता अनुसार संचलित संचालित करती है। थर्ड है हमारा इसके अंदर पाठ्य पुस्तक विधि प्रयोग कार्य पर बल देती है, मतलब पाठ्य पुस्तक किस पर बल देती है, प्रयोग कार्य पर बल देती है। फोर्थ है पाठ्य पुस्तक विधि छात्रों में स्मरण शक्ति बढ़ाती है, मतलब याद करने की, लर्न करने की शक्ति बढ़ाती है। और फिफ्थ है पाठ्य पुस्तक शिक्षण को शिक्षक को मतलब टीचर को उसके शिक्षण हेतु मार्गदर्शन प्रदान करती है, क्योंकि अगर पाठ्य पुस्तकें यानी कि बुक्स नहीं होंगी तो शिक्षक को पढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टी फील होगी और वो किसी भी कंटेंट को बच्चों के सामने, बच्चों के समक्ष स्पष्ट नहीं कर पाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने फाइव मेथड्स देखे, जैसा कि हमने Textbookmethod देखा, उसके बाद Laboratory method देखा, Laboratory method के बाद हमने कई तरीके के Problemsolvingmethod देखे, प्रोजेक्ट मेथड देखा। तो ये सारे मेथड्स जो होते हैं ये हमारे Social science की टीचिंग में यूज़ किए जाते हैं। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड comment करें। Thank you so much friends for watching this video.